दोस्तों आप जानी गए होंगे आज का ये टुटोरियल अरिजीत का गाया आज से तेरी जो की अक्षे गुमार की अपकमिंग मूवी पैड मैंड से हैं आज हम इसको स्टेब आइ स्टेब नोटेशन के साथ सीखेंगे काफी इंटरस्टिंग बॉल है इस गाने के तो चलिए शुरू करते हैं नमस्कार मेरा नाम है संजे और आप देख रहे हैं सीको सरल दोस्तों गाने से पहले इसमें शेहनाई की दुन का काफी बड़ा पार्ट है मगर मैं उसको सिखाऊंगा नहीं आपको वरना वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा हम सीधा गाने से शुरू करते हैं एक छोटा सा मीजिक होता है गाने से पहले इसको मैं आपको बता देता हूँ क्योंकि वो गाने में काफी बार आता है बीच बीच में आता रहता है इसलिए इसको चिखाने जरूरी हिं वा गाने की बीच बीच में बार बार आयेगा पहले मैं आपको बजा के दिखाता हूँ उसके बाद मैं आपको step by step बताऊंगा ये गाने से पहले जो music शुरू होता है उसको बताने जा रहा हूँ इसमें दो सुर कॉमल यूज हुए है कॉमल गा और कॉमल नी ये धियान रखिएगा पहली काली से शुरू करेंगे जिसको western note में C sharp भी कहते हैं western note में ये C होता है तो ये C sharp होगा एक line को हमें तीन बार बजाना है तो पहली line है इसकी नोटेशन देखेंगे आज से के लिए सा मा मा इसके बाद है तेरी कॉमल गा रे कॉमल गा तेरी उसके बाद है सारी गलिया कॉमल गा रे सा रे सारी गलिया उसके बाद है मेरी मेरी सारी उसके बाद है हो गई सा और कॉमल्नी कॉमल्नी जो है वो मन सब तक का लगा है यह ध्यान रखिएगा सा कॉमल्नी उसके बाद गई फिर से कॉमल्नी और सा अगली लैन है आज से के लिए आज से के लिए सा, मा, मा और पा उसके बाद मेरा के लिए मेरा कॉमल्नी रे उसके बाद घर तेरा हो गया घर के लिए रे उसके बाद तेरा उसके बाद हो गया सा, नी कॉमल्नी मन्द सब तक का कॉमल उसके बाद गया के लिए इसके बाद जैसे ही दोनों लैने खतम होती है फिर से वही मूजिक शुरू हो जाता है जो हमने स्टार्टिंग में बताया था एक लैन को में तीन बार बजाना है जैसे ही मूजिक खतम होता है इसके बाद हम पहली और दूसरी लैन जो हमने स्टार्टिंग दी वह दोनों रिपीट करेंगे आज से तेरी सारी गलिया मेरी हो गई और आज से मेरा घर तेरा होगे दोनों लैन को जैसे ही मूजिक खतम होता है इसके बाद दोनों लैन को रिपीट करेंगे और उसके तुरांद बाद तीसरी जो लैन शुरू होती है पहले मैं आपको बचा के दिखा देता हूँ यह जो तीसरी लैन हमने बचाई यह बिलकुल पहली लैन की ते बचेगी आज से तेरी सारी गलिया मेरी हो गई जैस हमने सीखी थी वैसे ही यह वाली लैन बचेगी वैसे ही यह लैन बचेगी आज से मेरी सारी खुशिया तेरी हो गई इसके बाद चौथी लाइन आती है ये लाइन भी बिल्कुल दूसरी लाइन की तरह बजेगी आज से मेरा घर तेरा हो गया जैसे हमने बजाई थी वैसे ही आज से तेरा गम मेरा हो गया बजेगी बिल्कुल सेम सेकिंड लाइन की तरह बजेगी इसके बाद गानी का तुरण दूसरा pattern शुरू होता है अगली लैंज शुरू होती है मैं दूसरे pattern से शुरू होती है मैं बजा के दिखाते हूँ आपको Notation के साथ देखेंगे इसके बाद अगली लैंज है इसके Notation देखेंगे कोमल गा दो बार फिर मा फिर कोमल गा फिर साथ इसके बाद अगली लैंज आती है यह वाली लैंज बिल्कुल वैसे ही बज़ेगी जैसे हमने अभी बजाए थी ओ तेरे कांदे का जो तिल है वो ही Notation है इसके ओ तेरे कांदे का जो तिल है और यह वाली लैंज ओ तेरे बिजली का जो बिल है दोनों सेम Notation है दोनों के बोल अला लगे है मगर Notation बिल्कुल सेम है बिल्कुल ऐसे ही बज़ेगी के बाद अगली लैंज है आज इसे मेरा हों गिया गा मा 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 गारिसा Notation देखेंगे मा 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 गारिसा मैं आपको बहुत slow-slow बता रहा हूँ आपको समझ में आ रहा होगा गाने का जो tempo है मैंने सेम नहीं रखा है मैं थोड़ा slow लेके चल रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए इससे आपको थोड़ा अच्छे से समझ में आ जाएगा फिर इस लाइन के बाद अगली लाइन तुरंद बजेगी ये लाइन भी विल्गुल उसी लाइन कितने बजेगी जैसे हमने पहले बजाए थी वो तेरे कांदे का जो तिले इसके बाद है ओ मेरे पिन कोड का नंबर ये लाइन भी बिल्कुल और तेरे कांदे का जो तिले वैसी बजेगी मगर इसमें थोड़ा संतर है एक नोट का अंतर है इसको मैं आपको पूरा बता देता हूँ पा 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 चार बार पा उसके बाद दो बर मा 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 उसके बाद नी लगेगा इसमें कोमल कोमल नी लगेगा उसके बाद पा मा और कोमल का इसके बाद फिर वही वाली लाइन रिपेट हो जाएगी इसके बाद जैसे यह लाइन खतम होती है आज से तेरा हो गया अगले वीडियो में बनाएंगे वरना वीडियो बहुत ज्यादा लंब हो जाएगा ओके दोस्तों वीडियो कैसा लगा वीडियो के नीचे कमिट बॉक्स में जोरु लिखेगा और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज एक लाइक को बनता है और अपने संगीत प्रे